ठीक है, यहाँ पे chhattisgarh स्टेट में इलेक्ट्रिक व्हीकल state subsidy के ऊपर मैंने वीडियो बनाया था और कुछ कुछ उखड़ी खबरें भी आपको सुनने को मिली होगी। पेपर में एक कटआउट भी आया था जहां पे 400 अराउंड लोगों को जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल का सब्सिडी मिला। तो ये सब्सिडी गाइस किसी भी टू व्हीलर वाले को नहीं मिला है, जिन्होंने ऑटो रिक्शा या फिर कुछ अलग टाइप का लिया है उनको ही मिला है। यहाँ पे किसी भी टू व्हीलर वाले को इलेक्ट्रिक व्हीकल सब्सिडी नहीं मिला है। ये सिर्फ मतलब ऐसे दिखाने के लिए, स्टार्टिंग के लिए, यहाँ पे प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए इसको किया गया। शुरुआत के 400 कुछ लोगों को दिया गया है सब्सिडी। अब इस वीडियो में मैं क्लियर कर दूंगा कि ola scooter वालों के लिए यहाँ पे खुशखबरी आ गई है कि जो जो chhattisgarh स्टेट से ola scooter खरीदे हैं या फिर खरीद रहे हैं उनको state subsidy कैसे मिलेगी, kaise claim करना है, कैसे अप्लाई करना है, सारा प्रोसेस इस वीडियो में बताऊंगा। और देर से ही सही गई, यहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। मुझे पहले ही सारा कुछ पता चल गया था, पूरा प्रोसेस पता चल गया था। मैं बस इस चीज़ का वेट कर रहा था कि ओला की तरफ से ये प्रोसेस कब से स्टार्ट हो रहा है और फाइनली ओला की तरफ से ये प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और ये भी कंफर्म हो चुका है कि chhattisgarh स्टेट वाले को भी ola electric जो भी ले रहे हैं उनको state subsidy मिलेगी। और अगर ola electric नहीं भी ले रहे हो तो कोई अदर कंपनी का भी अगर आप इलेक्ट्रिक व्हीकल ले रहे हो तो आपको state subsidy मिलेगी और ये 100% confirm है। और पिछले वीडियो में मैंने बता दिया था कि ola electric को छोड़ के अदर कंपनी का कोई भी अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल ले रहा है तो उसको state subsidy कैसे मिल रही है। और यहाँ पे मोस्ट ऑफ द व्यूअर्स जो है वो ola electric वाले ही हैं और जिन्होंने ola scooter खरीदा है। तो इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा कि आपको ola scooter अगर आपने chhattisgarh स्टेट में खरीदा है तो आपको कैसे सब्सिडी मिलेगा। अगर आप chhattisgarh स्टेट से हो, अगर आपने ola electric scooter खरीदा है या फिर खरीदने का सोच रहे हो, आप हमारे Telegram group को ज्वाइन कर सकते हो। स्पेशली chhattisgarh स्टेट में जिन्होंने भी ola scooter खरीदा है या फिर खरीदने का सोच रहे हो या फिर बुक कर चुके हो, तो उनके लिए मैंने ये ग्रुप बनाया है और वहाँ पे एक दूसरे की बहुत अच्छे से हेल्प मिल जाती है, सारा आइडिया मिल जाता है कैसे डिलीवर होता है, डिलीवरी के बाद क्या-क्या प्रोसेस है, परमानेंट नंबर से लेके सब्सिडी के लिए सारा कुछ हेल्प वहाँ पे होता है। और उसी ग्रुप से सबको एक दूसरे को बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रही है। तो आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। अब गाइस मैं आपको बताता हूँ कि आपको जो state subsidy कैसे मिलेगा। पिछले वीडियो में मैंने बताया था गाइस कि जो state subsidy है वो डीलर के थ्रू दिया जा रहा है। यहाँ पे वेबसाइट जो है कस्टमर के लिए अभी रेडी नहीं है, लेकिन डीलर के लिए वेबसाइट को रेडी कर दिया गया है। मैंने अदर स्कूटर वाले का सारा कुछ बता दिया कैसे state subsidy मिलेगा और डीलर ही आपको बताएगा क्या करना है क्या नहीं करना है सारा कुछ। अब ola electric वाले सुन लो क्या करना है आपको। तो जिन्होंने भी ola scooter खरीदा है या फिर बुक किया है, तो अगर आप chhattisgarh स्टेट से हो तो आपको state subsidy कैसे मिलेगा ये आप लोग यहाँ पे ध्यान से सुनना। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पे मेरे पास पहले ही कंफर्म हो गया था, जब मैंने रायपुर एक्सपीरियंस सेंटर पे कांटेक्ट किया था तो वहाँ पे मुझे बताया गया था कि हम लोग ही जो है state subsidy प्रोवाइड करें और हमारे थ्रू ही होगा, आपको कोई भी कस्टमर लॉगिन ये सारा कुछ वेट करना नहीं पड़ेगा, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो सबको अभी इन्फॉर्म कर रही है कि state subsidy के लिए डीलर को ही सारा कुछ काम करना है। आपको भी state subsidy डीलर के थ्रू ही मिलेगा और ये डीलर की तरफ से confirm हो गया।
और इस चीज़ को मतलब 100% एकदम प्रूफ देने के लिए मैं वेट कर रहा था, प्रूफ के लिए ही मैं अभी तक वीडियो नहीं बना रहा था क्योंकि मुझे पहले से ही चीज़ें पता चल गई थी, तो प्रूफ भी मुझे अभी मिल गया है। हो क्या रहा है गाइस, गाइस इस वीडियो में पूरा प्रोसेस ध्यान से सुनना। आपको ola electric की तरफ से एक कॉल आएगा और कॉल गाइस फ्रॉड कॉल भी आता है। थोड़ा सा एक बार आप अपने तरफ से क्रॉस चेक कर लेना कि आपको जो कॉल आया वो कहीं फ्रॉड कॉल तो नहीं है। यहाँ पे गाइस क्रॉस चेक करने के लिए एक सिंपल सा ये है, क्योंकि जो भी फ्रॉड करता है तो उसका जो कम्युनिकेशन लैंग्वेज होता है वो किस टाइप से बात कर रहा है उससे समझ में आ जाता है कि सही बंदा का कॉल है या फिर कोई फ्रॉड कॉल है। तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। यहाँ पे गाइस मेरे एक दोस्त को इस नंबर से कॉल आया था, यहाँ पे मैं अटैच कर रहा हूँ और ये ola electric का ही नंबर है, कस्टमर केयर नंबर है। अगर आप दोबारा फ़ोन करोगे तो इसमें फ़ोन नहीं जाएगा। तो गाइस आपको बता रहा हूँ कि आपको भी कॉल आएगा, आपको कुछ भी नहीं करना है, कहीं पे कुछ भी आपको अप्लाई वगैरह नहीं करना है। अभी आपको कॉल आएगा, सबको पर्सनली कॉल जा रहा है तो आपको भी अपने कॉल का वेट करना है। और जब भी आपको वो कॉल करेंगे तो आपको गाइस वो दो डॉक्यूमेंट मांगेंगे, आपको स्पेशली सिर्फ एक ही डॉक्यूमेंट देना है, ऐसा वो बोलेंगे। यहाँ पे गाइस आपको या फिर कैंसिल चेक अपना रेडी रखना है, मतलब अपना चेकबुक जो है उसको क्रॉस करके हम लोग उसको कैंसिल चेक बनाते हैं, जैसा कि आपको पता है। तो यहाँ पे गाइस अगर आपके पास कैंसिल चेक नहीं है तो आप अपने बैंक पासबुक का जो डिटेल है या फिर बैंक अकाउंट डिटेल जिसको बोलते हैं, वो दोनों में से कोई एक चीज़ आपको प्रोवाइड करना है। तो यहाँ पे गाइस मेरे दोस्त ने जो है दोनों ही प्रोवाइड कर दिया ताकि उनको कोई प्रॉब्लम ना हो फ्यूचर में। तो उनके पास दोनों था, कैंसिल चेक भी था और बैंक डिटेल भी था, तो उन्होंने दोनों प्रोवाइड कर दिया। अगर आपके पास कैंसिल चेक नहीं है, जो कि हर किसी के पास चेकबुक नहीं होता, तो अगर आपके पास कैंसिल चेक नहीं है या फिर चेकबुक नहीं है तो आप सिर्फ अपना बैंक अकाउंट भी जो है वो उनको दे सकते हो। अगर आपके पास कॉल आएगा तो वो बोलेंगे कि आप दोनों में से सिर्फ एक चीज़ देना, आपको दोनों नहीं मांगेगा। अगर दोनों भी मांगते हैं तो आप अप्लाई कर देना, चेकबुक आपको जल्दी मिल जाएगा। या फिर अगर आप बैंक में जाओगे तो चेकबुक आपको वो जल्दी से बना के दे देंगे अगर आप अर्जेंट है बोलोगे तो। यहाँ पे गाइस अपने साइड से मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहता हूँ कि जब भी आप अपना डॉक्यूमेंट उनको भेजोगे, और डॉक्यूमेंट कहाँ पे भेजना है मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपने कभी भी ola electric डॉट सपोर्ट में कंप्लेन किया है, जो ओला सपोर्ट जो भी जो भी उनका ईमेल आईडी है, मुझे ईमेल आईडी ध्यान से याद नहीं आ रहा है, यहाँ पे मैं अटैच कर दूंगा वो ईमेल आईडी। तो इसी ईमेल आईडी में उन उन लोग जो है आपको अपना कैंसिल चेक या फिर बैंक डिटेल भेजने को बोलेंगे। तो यहाँ पे आप क्लियर हो जाना कि हाँ ये फ्रॉड कॉल नहीं है, क्योंकि ola electric जो सपोर्ट है ऑफिशियल उनका मेल आईडी है, वहाँ पे मेल करने को बोला गया है। आपको क्या क्या मांगेंगे मैंने आपको बता दिया। तो दोनों में से आपको कोई एक चीज़ देना है और बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए आप दोनों चीज़ भी दे सकते हो, जैसे कि एक मेरे दोस्त ने दोनों चीज़ प्रोवाइड कर दिया। और मेल करते टाइम गाइस आप अपना जो ऑर्डर आईडी है वो अपने तरफ से डाल सकते हो, क्योंकि ऑर्डर आईडी अगर आप डालोगे तो वहाँ पे आपसे जो रिलेटेड जो भी आपकी गाड़ी का डिटेल वगैरह है, जो प्रॉब्लम नहीं होगी क्रॉस चेक करने में, तो अगर आप अपना ऑर्डर आईडी वहाँ पे मेंशन कर दोगे। और यहाँ पे गाइस ये भी ध्यान रखना कि आपको बैंक अकाउंट जो है उसका ही भेजना है या फिर कैंसिल चेक उसका ही भेजना है जिसके नाम से गाड़ी है। अगर आपने खरीदा है अपने किसी घर मेंबर के नाम से, अपने भैया के या फिर पापा मम्मी के नाम से अगर आपने खरीदा है, मतलब जिसके नाम से गाड़ी रजिस्टर्ड है उसी का ही बैंक अकाउंट और उसी का ही जो भी कैंसिल चेक, दोनों में से कोई एक होना चाहिए। तो यहाँ पे गाइस ये चीज़ आपको कंफर्म हो गया है। हो सकता है आपको अदर नंबर से भी कॉल आए, ज़रूरी नहीं जो नंबर मैंने आपको शो किया उसी नंबर से कॉल आए। कई लोगों के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि पैसा कब तक बैंक अकाउंट में आएगा, तो आप अपना बैंक डिटेल दोगे या फिर कैंसिल चेक जो भी दोगे तो आपके अकाउंट में ही ऑब्वियसली पैसा आएगा। और पैसा जो है गाइस आपको फेब्रवरी मार्च से आना स्टार्ट होगा। और यहाँ पे गाइस अगर आपका गाड़ी का परमानेंट नंबर और आरसी आ गया है तो आपको जल्दी कॉल आएगा, क्योंकि गाइस यहाँ पे अभी जिसको कॉल आया है, हालांकि दो तीन लोगों को कॉल आया, लेकिन मैंने एक से ही बहुत अच्छे से अभी बात किया तो उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। उसको गाड़ी जो है 20 नवंबर को डिलीवर हुई थी और उन्होंने गाड़ी अक्टूबर में जो है वो बुक करी थी और मैंने सितंबर में बुक करी थी और मुझे 10 नवंबर को गाड़ी डिलीवर हुआ है। लेकिन मेरे पास कोई भी कॉल नहीं आया, जबकि मेरी जो गाड़ी है वो पहले डिलीवर हुई है 10 नवंबर को और इन भाई को जो गाड़ी है 20 नवंबर को डिलीवर हुई थी और मैंने जो है सितंबर में बुक किया था, लेकिन इन्होंने अक्टूबर में बुक किया था, तो इनको पहले कॉल आ गया। पहले कॉल आने का रीज़न ये है कि इनका जो परमानेंट नंबर और आरसी वो इनको मिल गया है और मेरा जो गाड़ी है अभी टीआर में ही चल रहा है और मुझे अभी तक परमानेंट नंबर और आरसी नहीं मिला है। तो अगर, अगर आपका भी ऐसा सीन है तो जहाँ पे आपने फॉर्म ट्वेंटी सबमिट किया था या फिर अगर आपका कहीं कॉन्टैक्ट है तो आप जो है अपने साइड से प्रेशर बनाना स्टार्ट कर दो। ola electric सपोर्ट को भी आप कॉल करके आप बोल सकते हो, अपने बारे में बता सकते हो कि मुझे अभी तक परमानेंट नंबर कुछ भी नहीं मिला है। क्योंकि गाइस यहाँ पे एक चीज़ तो मुझे लग रही है, क्योंकि मुझे पहले गाड़ी डिलीवर हुई है और मेरे बाद गाड़ी जिसको डिलीवर हुई है उसको कॉल आ रहा है, मुझे जबकि पहले कॉल आना चाहिए था। लेकिन यहाँ पे मेरा जो गाड़ी है अभी परिवहन विभाग में रजिस्टर्ड ही नहीं हुआ है chhattisgarh स्टेट में, तो किस बेस पे कॉल आएगा, ये भी मतलब हो सकता है मुद्दा। तो यहाँ पे गाइस ये भी कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, मैं ऐसा अपने साइड से बोल रहा हूँ। तो आपको जो है अपने साइड से सारा कुछ पहले से क्लियर करके रखना है ताकि कॉल ना आने का कोई भी रीज़न ना हो। तो आपको जो है परमानेंट नंबर वगैरह पहले, आरसी वगैरह पहले से मंगवा लेना है। सो होप गाइस आपको ये सारा कुछ क्लियर हो गया होगा, कैसे आपको state subsidy मिलेगी, कब मिलेगी, सारा कुछ मैंने बता दिया। अगर कुछ भी और डिटेल मुझे पता चलेगा तो मैं डेफिनेटली वीडियो बना के बता दूंगा। और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो ही उसके उससे रिलेटेड ही मैं वीडियो बनाता हूँ, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। कोई भी फालतू बातें इस चैनल पर नहीं होती है। और अगर आपको छोटे मोटे कोई भी डिटेल चाहिए तो आप अपना हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे कोई भी क्वेश्चन क्यूरी है, सब क्यूरीज वहाँ पे सॉल्व हो जाती है। सो होप गाइस आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, and thanks for watching guys.